हेलो फ्रेंड, इजी टेक्निकल में आपका स्वागत है। मैं हूं सूरज और आज मैं बताऊंगा, आज के सेशन में बताऊंगा कि आज password कैसे लगाते हैं microsoft word में। और बहुत लोगों को रिकमेंड की कि सर मैं password लगाता हूं तो बहुत बार क्या होता है कि अपने फाइल को मैं डिलीट करता हूं तो आसानी से डिलीट हो जाता है। तो उसको चलिए कैसे प्रोटेक्ट करें ताकि आपका डॉक्यूमेंट कोई भी डिलीट ना कर सके। तो इस सेशन में मैं दोनों चीज़ बताऊंगा कि आप जो password आप जो एंटर करते हैं और वो password एंटर करने के बाद उस फाइल को कहीं पे भी किसी भी ड्राइव में रखते हैं और रखने के बाद अगर कोई भी डिलीट करता है तो वो डिलीट कैसे हो जाता है और उसको प्रोटेक्ट कैसे करना है, ये दोनों चीज़ समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे कुछ टाइप करना पड़ेगा, कुछ पैराग्राफ लिखने होंगे और पैराग्राफ लिखने के बाद इस डेटा को सेव करना होगा, जैसे password देते हैं। तो password कैसे देते हैं फ्रेंड, ये आपको पता होगा कि जैसे ही आप ऑफिस टैब में जाओगे तो यहाँ पे एक सेव ऑप्शन होता है। तो सेव में ही एक password का password प्रोटेक्शन ये जो आपका होता है एप्लीकेशन का, इसमें वो ऑप्शन अवेलेबल है। आप यहाँ जाकर क्लिक कीजिए और इसको कैसे password डालना है इसके बारे में हम लोग देखते हैं। थोड़ा सा वेट करना होगा। ओके, यहाँ पे फ्रेंड ये हमारा सेव का बॉक्स खुल गया। आपको करना क्या है, सबसे पहले यहाँ पे नेम लिखना है कि आप किस नाम से सेव करेंगे। तो मैं यहाँ पे एक अपना नाम दे देता हूँ सूरज वन के नाम से, और यहाँ पे एक ड्राइव चूज कर लेता हूँ। देख लो यहाँ पे ढेर सारा ड्राइव होता है, आपको ड्राइव यहाँ से सिलेक्ट करना है। मुझे यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा, मैं थोड़ा नीचे जाऊँगा, यहाँ पे देखूँगा एफ ड्राइव। फ्रेंड यहाँ पे सी डी ई एफ ऐसे बहुत सारे ड्राइव होते हैं, तो यहाँ किसी भी ड्राइव में आपको रखना है। तो मैं यहाँ पे एफ ड्राइव को सिलेक्ट कर लिया, यानी अपने फाइल को एफ ड्राइव में रखता हूँ और इसमें एक password देता हूँ। तो password देने के लिए फ्रेंड यहाँ पे आना है टूल्स में, और टूल्स में आने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन है जनरल ऑप्शन का। तो जनरल ऑप्शन में जब आप जाएंगे ना तो यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा आपको password to open and password to modify. आप चाहे तो दोनों में password दे सकते हैं, लेकिन दोनों में डिफरेंस क्या क्या है वो समझते हैं। password टू ओपन में फ्रेंड यहाँ पे क्या होता है, file encryption option for the document. इसका मतलब ये हुआ कि इसमें आप जो भी password आप क्रिएट करेंगे और password बाय द वे कभी भी भूल जाते हैं तो आप इसके लॉक को ओपन नहीं कर पाएंगे। लेकिन यहाँ पे जो नीचे वाला ऑप्शन है file sharing option for the document, इसमें क्या होता है कि आप कोई भी password लगाते हैं और हो सकता है कि आप password भूल जाते हैं और उसके डॉक्यूमेंट को बचाना होता है, तो आप ऐसे कंडीशन में अगर आपको लगता है कि मैं password याद नहीं कर पाऊंगा तो आप password टू मॉडिफाई का ऑप्शन यूज कर सकते हैं।
तो चलिए अभी फ़िलहाल ऊपर के बारे में समझते हैं। तो पासवर्ड टू ओपन में आते हैं। मैं यहाँ पे पासवर्ड लिखता हूँ वन टू थ्री। फ्रेंड यहाँ पे वन टू थ्री दिया हुआ यहाँ पे ओके बटन को क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पे एक कंफर्मेशन पासवर्ड मांगा जा रहा है। तो इसमें भी वही सेम पासवर्ड देने होंगे वन टू थ्री। अब इसको मैं ओके कर दे रहा हूँ। ओके करने के बाद यहाँ पे अब सेव बटन दबाता हूँ क्योंकि फ़ाइल का तो नाम दिया हुआ है, ड्राइव चूज़ करा हुआ है, पासवर्ड मैंने टूल्स ऑप्शन से लगा ही दिए हैं। अब इसे मैं सेव करता हूँ। सेव करने के बाद क्या होगा, डॉक्यूमेंट ये आपका सेव हो गया। देखिए यहाँ पे सूरज वन जो है वो इसके नाम से सेव हो गया। फ़िलहाल के लिए मैं अपने एप्लीकेशन को बंद करता हूँ। तो चलिए ये बंद हो गया। अब मुझे यहाँ पे देखना है कि हमारा फ़ाइल एफ़ ड्राइव में है, तो इसके लिए यहाँ दिस पीसी का ऑप्शन है, मैं इसे ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद यहाँ पे एफ़ ड्राइव में देखता हूँ कि क्या मेरा फ़ाइल है सूरज वन के नाम से। तो आप इस पर डबल क्लिक करोगे तो सूरज वन दिखाई देगा। अब फ्रेंड इसमें राइट क्लिक करके यहाँ पे ओपन करता हूँ तो आपसे सबसे पहले पासवर्ड मांगा जाता है। देख लेना खुलेगा तो ये पासवर्ड मांगेगा। ओके फ्रेंड, यहाँ पे पासवर्ड मांगा जा रहा है तो मैंने पासवर्ड दिया था वन टू थ्री, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ वन टू थ्री। ये पासवर्ड देने के बाद ओके कर दे रहा हूँ तो ये हमारा डॉक्यूमेंट खुल गया सूरज वन के नाम से। ओके फ्रेंड, लेकिन क्या हुआ कि ये तो फाइल तो आपका खुल गया। फिलहाल के लिए फिर से मैं बंद करता हूँ और आपको दिखाता हूँ प्रॉब्लम क्या होता है। ये हमारा फाइल जब भी मैं इसे खोल रहा हूँ तो पासवर्ड मांग रहा है, तो पासवर्ड का मतलब ये हो गया कि हमारा डॉक्यूमेंट कोई देख ना सके। लेकिन क्या होता है कि आप यहाँ पे राइट क्लिक करोगे ना तो यहाँ पे एक डिलीट का ऑप्शन मिलेगा। इसका मतलब क्या हो गया कि मैं इसे फिलहाल डिलीट करने वाला हूँ, तो आप डिलीट को क्लिक करोगे तो देखो ये हमारा फाइल डिलीट हो गया। तो इसका मतलब पासवर्ड डालने का कोई मतलब नहीं हुआ फ्रेंड। आप तो पासवर्ड डाल दिए लेकिन आपका कोई डॉक्यूमेंट ही डिलीट कर दे तो आपका तो पूरी तरह से एप्लीकेशन ही डैमेज हो गया। तो ऐसे कंडीशन में एक ऐसा सिक्योरिटी डालिए कि आपका डॉक्यूमेंट कोई भी डिलीट ना कर सके, कोई रीड नहीं कर सके। तो इसके लिए फ़िलहाल से हमें क्या करना होगा, तो मैं फिर से बना करके आपको दिखाता हूँ। तो इसके लिए आपको फिर से Microsoft Word में आने होंगे। ये हमारा वर्ड ओपन हो रहा है और इसमें फिर से मैं बनाऊंगा और आपको दोनों चीज़ करके दिखाऊंगा। ओके, तो मैं यहाँ पे कुछ लिख ले रहा हूँ। लिखने के बाद फ्रेंड यहाँ पे फिर से मैं सेव कर रहा हूँ इस डॉक्यूमेंट को। मैं फिर से सेव में जा रहा हूँ। सेव में जाने के बाद मैं वहाँ पे फिर से नाम देता हूँ सूरज वन के नाम से सेव करता हूँ और यहाँ पे फिर से मैं ले लेता हूँ एफ़ ड्राइव। ओके, और यहाँ पे मैं पासवर्ड भी लगा देता हूँ। जनरल ऑप्शन में जाना है, आप पासवर्ड कहीं पे भी दे सकते हो, नो इशू। वन टू थ्री मैं पासवर्ड दे करके ओके करता हूँ और यहाँ पे सेम पासवर्ड देता हूँ वन टू थ्री।
ये मैंने पासवर्ड दे करके सेव कर लिया। अब आपको क्या करना है, एक और सिक्योरिटी डालना है। तो ये सेव होने के बाद ही डाला जाता है, आप इसमें पहले नहीं डाल सकते हो। तो फ़िलहाल के लिए ये डॉक्यूमेंट हम, मैं इसे बंद करता हूँ। एफ़ ड्राइव में हमारा फ़ाइल स्टोर था, तो मैं फिर से एफ़ ड्राइव को ओपन करूँगा अभी। ओपन करने के बाद देखो यहाँ पे फिर से मैं इसको ओपन करके देखता हूँ कि पासवर्ड माँगता है कि नहीं। तो राइट क्लिक किया है मैंने, ओपन को क्लिक करता हूँ। ये जब भी डॉक्यूमेंट ओपन होगा तो सबसे पहले हमसे एक पासवर्ड मांगेगा, एंटर your password. मैं यहाँ पे वन टू थ्री दे करके ओके करूँगा तो ये हमारा फाइल खुल जाएगा। ओके फ्रेंड, खुल गया। लेकिन क्या होता है ना कि जब आप राइट क्लिक करोगे और डिलीट ऑप्शन का यूज करोगे तो ये डिलीट हो जाएगा। मुझे डिलीट में टैग एक जो है विंडोज का टैग लगाना है, जैसे इस प्रकार का सिंबल जो आपको दिखाई दे रहे हैं, ये सिंबल मुझे यहाँ पे लगाना है विंडो का ऐसा सिंबल। तो जब ये सिंबल यहाँ पे लग जाएगा ना तो आप डिलीट भी नहीं कर पाओगे, रिनेम, रिनेम भी नहीं कर पाओगे। तो मुझे इसको, इसके लिए प्रॉपर्टीज में जाना होगा और प्रॉपर्टीज में जाने के बाद फ्रेंड यहाँ पे एक ऑप्शन है सिक्योरिटी का, आप सिक्योरिटी में जाओ और यहाँ पे एक ऑप्शन है एडमिनिस्ट्रेशन का। तो ये एडमिनिस्ट्रेटर को क्लिक करोगे ना, आप यहाँ एडिट बटन को क्लिक करोगे तो फिर से ये ग्रुप का नेम आपको दिखाई देगा। फिर से एडमिनिस्ट्रेशन को क्लिक करना है और यहाँ पे जो ऑप्शन है डिनाई का, आप डिनाई में एक में क्लिक करोगे ना तो सब में क्लिक हो जाएगा। देखो यहाँ पे सब में क्लिक हो गया। अब मैं यहाँ पे अप्लाई करके ओके करता हूँ, यस करता हूँ, फिर ओके करता हूँ और फिर यहाँ ओके करता हूँ। अब देखो राइट क्लिक करोगे ना तो यहाँ पे क्या हो जाएगा कि देखो ये विंडोज का टैग लग गया। टैग लग गया मतलब फ्रेंड मैं इसको डिलीट भी करूँगा ना तो ये डिलीट भी नहीं होगा। नेम चेंज करना चाहूँगा, नेम चेंज भी नहीं होगा। मैं इसको रिमूव भी नहीं कर सकता हूँ। तो मैं फिलहाल के लिए डिलीट करके देखता हूँ। देखो फ्रेंड ये यहाँ पे कुछ ऐसे बता रहा है, लेकिन यहाँ पे लिखा हुआ है you need permission to perform this action, यानी इसका अगर ओपन करना है, इस एक्शन को ओपन करना है तो इसके लिए परमिशन आपको देने होंगे। तो आपको क्या करना होगा, फिर से इसको पूरी तरह से ओपन करने के लिए मैं यहाँ पे फिर से डिलीट करके आपको दिखा दे रहा हूँ। मैं डिलीट किया, देखो फिर से वही ऑप्शन खुल जाएगा, ये डिलीट नहीं होगा। आपको क्या करना है, यहाँ पे प्रॉपर्टीज में जाना है, अपने फाइल को ओपन करने के लिए सिक्योरिटी में जाना है और एडमिनिस्ट्रेशन को क्लिक करके यहाँ एडिट में जाना है। और ये सारे में जो आपका एडमिनिस्ट्रेशन में था उसमें सारे डिनाई को हटा देना, मतलब रिमूव कर देना है। देखो ये क्या हो गया, सारा चीज हट गया। तो ये हटा मतलब क्या हो गया, फुल कंट्रोल जो था वो हट गया, मॉडिफाई वाला ऑप्शन, यानी सारे ऑप्शन का हमें अलाउ मिल गया। अब मैं इसे अप्लाई करके ओके करता हूँ, फिर से ओके करता हूँ। अब देखो यहाँ पे डिलीट का टैग हट गया होगा, देखो यहाँ पे टैग हट गया। टैग हट गया मतलब ये डिलीट हो सकता है। मैं इसे डिलीट कर दिया, फिलहाल के लिए मैं इसे वापस लाता हूँ।
ये हट गया। अभी मुझे ओपन करना है ना तो ओपन कर लो। और यहाँ पे आपसे पासवर्ड जो पहले वाला मांगेगा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का, वो पासवर्ड दे दो। तो देखो यहाँ पे मैं यहाँ पे लिखता हूँ one two three, one two three. तो ये क्या हो गया फ्रेंड, ये टेम्प्रोरी पासवर्ड होता है जो एक अगर आपके लिए पर्सनल कंप्यूटर, पीसी, लैपटॉप जो भी हो उसके लिए सही होता है। लेकिन अगर आप मल्टीपल पर्पस यूज कर रहे हो, बहुत सारे इसमें डेटा रखा हो, बहुत सारे लोग इसमें काम कर रहे हैं, तो ऐसे कंडीशन में आप अपना एडमिनिस्ट्रेशन में जा कर के पासवर्ड लगा सकते हैं। आपके पासवर्ड को कोई वो ओपन नहीं कर पाएगा, ना डिलीट कर पाएगा। तो फ्रेंड आपको समझ में आ गया होगा कि पासवर्ड कैसे लगाते हैं। Thank you for watching. Like कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.